जय माता दी भक्तों, पावन नवरात्रों का समय है और भजनों के सुर सम्राट श्री लखबीर सिंह लक्खा जी का जिक्र न आए ऐसा तो असंभव है। जिनके सुंदर भजनों के बिना माँ के नवरात्रि पूर्ण ही नहीं हो सकते। जगत जननी जगदम्बा की इतनी बड़ी कृपा लखबीर सिंह लक्खा जी के ऊपर है कि माँ साक्षात सरस्वती उनके कंठ में विराजमान हैं। पंजाब में 25 अगस्त 1950 को एक महान पवित्र विभूति का जन्म हुआ, जिनके गले में माँ सरस्वती साक्षात विराजमान बैठी हैं। महज आठ वर्ष की आयु में ही लक्खा जी ने अपनी प्रतिभा को दुनिया के सामने दिखाया। उन्होंने अपने स्कूल के परिसर में तुम ही हो माता पिता तुम ही हो से अपने जीवन की शुरुआत की। जी हाँ, उन्होंने भगवान की प्रार्थना से ही अपने जीवन के गायन की शुरुआत की। दसवीं कक्षा में उन्होंने देशभक्ति गीत मेरा रंग दे बसंती चोला विद्यालय के परिसर में गाया और फिर उस बसंती चोला से उन्हें बहुत लोकप्रियता मिली और बहुत सराहा गया। लक्खा जी द्वारा गाए गए खास हरफनमौला अंदाज के भजन प्यारा सजा है तेरा द्वार भवानी, भक्तों की लगी है कतार भवानी, या बिगड़ी मेरी बना दे ओ मैया शेरों वाली, राम ना मिलेंगे हनुमान के बिना, श्याम तेरा हैप्पी बर्थडे, ये सारे भजन इतने ज़्यादा सुने जा चुके हैं। जब ये यूट्यूब पर आए तो उन्होंने व्यूज़ के रिकॉर्ड तोड़ दिए, जबकि ये भजन अपने ऑडियो प्लेयर के ज़माने में सुपर डुपर हिट हो चुके थे। किसी भी भजन को सुनने के बाद आपका दिन बेशक खुशनुमा हो जाएगा। इनके गायन में एक नयापन होता है। देवी भजन प्यारा सजा है तेरा द्वार भवानी, कृष्ण भजन अरे द्वार पालो कन्हैया से कह दो, या फिर शिव भजन शिव शंकर डमरू वाले, या हनुमान जी का भजन आज हनुमान जयंती है। ये भजन इन्होंने इतनी आत्मा से गाए कि उनके रोम रोम में बसे हुए हैं। दुनिया में रिकॉर्ड तोड़ ये सारे भजन इतने ज़्यादा सराहे गए कि इनकी लोकप्रियता को हम शब्दों में बयान नहीं कर सकते। एक इंटरव्यू के दौरान जब लक्खा जी से पूछा गया कि आपकी सफलता का राज क्या है, आखिर ऐसा क्या करते हैं आप कि आपके कंठ में माँ सरस्वती साक्षात विराजमान रहती हैं और जो भी आप गाते हैं वह अमर हो जाता है, तो बड़े ही सुंदर और सहज भाव से उन्होंने जवाब दिया कि मैं तो कुछ भी नहीं हूँ, बस मेरी माँ की मेरे पर कृपा है, जो जगत जननी मुझसे गवाती हैं वो मैं गा देता हूँ। जब भी मैं गाता हूँ तो मेरा ध्यान सिर्फ माँ के चरणों में होता है और बस उन्हीं की कृपा है, उन्हीं का आशीर्वाद है, वरना मैं तो कुछ भी नहीं हूँ। इतना सुंदर और सहज जवाब सुनकर कोई भी उनकी सादगी का कायल हो जाए। जी हाँ, इतने सफलता के चरम शिखर पर पहुंचकर भी उनको जरा भी लेश मात्र अभिमान धन्य है ऐसे भक्त जिन पर आदि शक्ति माँ भवानी की कृपा सदैव बनी रहती है।
नहीं है।
गुलशन कुमार जी की टी सीरीज़ कंपनी के साथ लक्खा जी का खास लगाव है। जी हाँ, क्योंकि टी सीरीज़ कंपनी के द्वारा गाए हुए भजनों से ही उन्हें विश्व में लोकप्रियता मिली और सभी की, बच्चे, बूढ़े या जवान, सबके दिलों पे राज उनके गाए हुए भजनों के द्वारा ही लक्खा जी ने किया। 90s के दशक में चोटी के नीचे चोटी, चोटी के पीछे चोटी एक गाना जो बच्चे बच्चे की जुबान पर चढ़ा हुआ था और आज भी सुपर डुपर हिट है। आपको शायद सुनकर यकीन नहीं होगा कि उनका गायन भी लक्खा जी के द्वारा किया गया। जी हाँ, वह गाना चोटी के नीचे चोटी, बालों के नीचे चोटी, इतना सुंदर और प्यारा गाना है, फिल्मी गाना जिसको सुनकर बार बार सुनने का दिल चाहता है, वह भी हमारे लक्खा जी के द्वारा ही गाया गया है। फिल्मी गानों में भी उनका गायन अद्भुत था। लक्खा जी ने शुरुआत में फिल्मी गाने अलग अलग भाषाओं में भी गाए, जैसे भोजपुरी, तमिल आदि अनेक तरह की भाषाओं में उन्होंने फिल्मी गाने गाए, लेकिन उनका मन तो बस माता के भजनों में, हनुमान जी के भजनों में, शिव भजनों में और खाटू श्याम जी के भजनों में ही लगा रहा। और उनके दीवाने केवल भारत में ही नहीं है, बल्कि विदेशों में दुबई, मॉस्को, चीन, कनाडा और अमेरिका जैसे देशों में भी उनके कई दीवाने आपको मिल जाएंगे। इकहत्तर वर्ष की आयु होने के बाद भी भजनों के सुर सम्राट आज भी बच्चे, बूढ़े और जवानों की पहली पसंद हैं। और अब उन्होंने माँ पूर्णागिरी नाम से एक फिल्म का निर्माण भी किया है। जी हाँ, उत्तराखंड के चंपावत जिले में स्थित माँ पूर्णागिरी मंदिर 5500 फीट की ऊंचाई पर स्थित है। यह स्थान माँ महाकाली की शक्तिपीठ भी माना जाता है। कहा जाता है कि जब माँ सती हुई थी तो उनका नाभि भाग यहाँ गिरा था और सैकड़ों सालों से दरकते पहाड़ पर टिकी माँ की यह मूर्ति अपने आप में अद्भुत और रहस्यमय। माँ पूर्णागिरी फिल्म में लखबीर सिंह लक्खा जी ने एक भजन गाया है, अपने हिस्से की नेकियां वक्त के रहते कर ले। इतना खूबसूरत और सुंदर भजन है कि जब आप उसे सुनेंगे तो सुनते ही रह जाएंगे। इतनी सुंदर और प्यारी फिल्म है यह कि पूरे परिवार के साथ आप मिलकर बैठ देख सकते हैं। आप सभी भक्तजन माँ पूर्णागिरी फिल्म को ज़रूर देखिए और माँ का आशीर्वाद प्राप्त कीजिए। तो हम सब माता रानी से प्रार्थना करेंगे कि माता रानी ऐसी महान विभूति जो हम सब के जीवन में अपने गायन और भक्ति गीतों से सदैव रोशनी करते हैं, हमेशा उनको स्वस्थ और प्रसन्न रखें और अपने हरफन मौला अंदाज में ऐसे ही भजनों को अमर करते रखें। बोले सांचे दरबार की जय हो।